हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार स्टॉक के बारे में। देखिए, जिससे रिलेटेड यहाँ पर काफ़ी निवेशक के कमेंट आ रहे थे कि सर इस स्टॉक में अचानक आज हमें पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, तो इसमें यहाँ पर हमें और गिरावट देखने को मिल सकती है क्या, और इसमें हमारा परफॉर्मेंस कैसे हम रखें। हम बात करें देखिए हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में। अब इसमें ऐसे कौन से यहाँ पर रीज़न है जिस वजह से ये स्टॉक इतना बड़ा करेक्शन दिखा चुका है और अभी यहाँ पर इसमें आगे भी किस तरीके से हमको परफॉर्मेंस रखना चाहिए वो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेंगे। क्या होता है, छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसको हम इग्नोर करेंगे तो हमें आगे जाकर नतीजा यहाँ पर अलग सा देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग करना, इसका आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। और वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए दोस्तों, जैसे कि अफिल इंडिया की बात करें तो इस कंपनी में आज एक दिन के अंदर ही काफ़ी यहाँ पर गिरावट की बात करें तो कम से कम पाँच परसेंट की हेवीली गिरावट देखने को मिली है और पर शेयर पर पचास रुपये स्टॉक डाउन जाते हुए नजर आया है। इसकी यहाँ पर आप आदत देखिए स्टॉक की, बोल तो इसकी इम्प्रूवमेंट कैसे हो रही है और किस तरीके से ये रिटर्न निवेशक को कमा कर दे रहा है। यहाँ पर जैसे मैं आपको एक बात पहले अंडरस्टैंडिंग करा दूँ कि इस कंपनी में अप्स एंड डाउन इतने ज़्यादा यहाँ पर अभी क्यों हो रहे हैं, क्योंकि मार्केट प्रेशराइज ज़रूर है और उसी का इम्पैक्ट तो हर किसी स्टॉक पर हमें देखने को मिलता है। बट दोस्तों, खास कर कर small cap and mid cap में इतना तेज़ी से हमें डाउन ट्रेंड का रहने दो या तेज़ी का इतना बड़ा इम्पैक्ट क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि देखिए हैप्पीएस्ट माइंड रहने दो या अदर कोई कंपनी जैसे स्मॉल कैप मिड कैप के स्टॉक होते हैं ना, उनके अंदर फटाफट तेज़ी के साथ फटाफट गिरावट का भी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। जितना तेज़ी परसेंट से आती है उतना ही तेज़ी से गिरावट भी जब मार्केट प्रेशर में रहो या यहाँ पर कोई रीज़न रहो तो ऐसा देखने को मिलता है। तो ऐसा मत समझना कि कंपनी में कोई यहाँ पर इशू है, मार्केट प्रेशराइज होने के बाद ऐसा ज़रूर होता है। ये बात आपको अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना चाहिए। मिड कैप स्मॉल कैप की एक खासियतें होती है कि वो ऐसा ही परफॉर्म कर देते हैं। ऑलरेडी ये स्टॉक अभी फ्रेश एंट्री लेने वाले के लिए अवेलेबल है डिस्काउंट में, और ये पहले भी इस स्टॉक ने अपना ये जो चार्ट पैटर्न है जो यहाँ पर 800 के 840 रुपये के करीब जाकर दिखाया, फिर इसने हज़ार रुपये का लेवल टच किया और फिर गिरावट दिखाई कहाँ तक, 825 तक। फिर इसने यहाँ पर ये हज़ार का लेवल टच किया, फिर इसने गिरावट दिखाई। ये देखें क्या आप चार्ट पैटर्न को ऑब्जर्व किए हो तो अच्छा होगा आपके लिए। और ये देखिए ऐसा। तो अभी यहाँ पर उम्मीद ऐसी भी है, मार्केट थोड़ा और प्रेशराइज देखने को मिला ना तो इस स्टॉक में और भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर। ये आप यहाँ पर समझ कर चलना, ये अप्स एंड डाउन आते रहते हैं, पैनिक होकर बेचकर निकलने की ज़रूरत नहीं। और ये ऐसा बताना इसलिए ज़रूरी पड़ता है क्योंकि काफ़ी निवेशक के कमेंट आ रहे थे कि सर अभी हमने 900 पर ख़रीदा, कोई बोलता है हमने यहाँ पर हज़ार रुपये पर ख़रीदा है, तो कोई डाउट नहीं है ना, हमको पता है कंपनी में क्वालिटी है, कंपनी के बिजनेस में स्ट्रेंथ है, तो उसका आउटपुट हमको मिलेगा। और मैं आपको कहूँगा आप अच्छे तगड़े रिटर्न कमाना चाहते हैं तो दो काम कीजिए, एक तो आप लॉन्ग टर्म के लिए रहिए और दूसरी बात क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखिए। ये दो चीज़ें रहेंगी तो आप पैसा कमा पाएंगे। आप क्वांटिटी ज़्यादा खरीद रहे हैं दोस्तों एंड टाइम कम दे रहे हैं तो आपके पैसे नहीं बनेंगे। आप टाइम बहुत ज़्यादा दे रहे हैं, आप 20 साल के लिए रुक रहे हैं और दो चार ऐसी क्वांटिटी खरीद रहे हैं तो मतलब नहीं आएगा। ये दो चीज़ें आपको करनी आनी चाहिए। और जब भी आप किसी शेयर में अपना यहाँ पर निवेश करें, पोर्टफोलियो जब भी आप क्रिएट कर रहे हो, तो ऐसा नहीं कि 15-20 यहाँ के मार्केट में के पूरे स्टॉक लाकर भरने हैं, ऐसा नहीं। बिल्कुल आप कोई सेलेक्टिव यहाँ पर 5-10 बस ऐसे स्टॉक खरीदना जिसके अंदर आपके पास क्वांटिटी भी ज़्यादा हो और साथ साथ आप क्वालिटी भी मेंटेन कर कर चले। आगे बहुत अच्छा आउटपुट मिलता है। और क्या होता है, हम 5 शेयर इसके खरीद रहे हैं किसी कंपनी के, बाद में दूसरे उसके 5 खरीद रहे हैं, कभी ये यहाँ पर परफॉर्म करता है कभी वो, तो क्या हो रहा है, हमें जैसे आउटपुट चाहिए जब यहाँ पर हम बल्क क्वांटिटी रखेंगे हमारे पास तो उसके ऊपर डिविडेंड की कमाई अच्छी होगी, आप उसके अंदर स्प्लिट का बेनिफिट तगड़ा मिलेगा, बोनस मिलेगा तो तगड़ा मिलेगा, बेनिफिट ऐसे अच्छे होते हैं। आप बल्क क्वांटिटी रखेंगे तो सभी आपके फेवर में ही बेनिफिट रहेंगे। ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए और आपने इस पर इम्प्लीमेंटेशन करना चाहिए। अब आपका अगला जो यहाँ पर अगला जो भी पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा वो कमेंट में बताइए कि सर यहाँ पर हमारे को ऐसा नहीं लगता कि ज़्यादा क्वांटिटी रहना नहीं चाहिए, तो यहाँ पर आप यहाँ पर बताएंगे तो मुझे थोड़ा समझ में आएगा कि ऐसा कौन सा रीज़न है, वो भी आप यहाँ पर शेयर कर सकते हैं कि बल्क क्वांटिटी नहीं खरीदने के रीज़न क्या और ज़्यादा शेयर रखने से क्या होता है, ये भी आप शेयर कीजिए। आपको मैं उसके ऊपर थोड़ा यहाँ पर कुछ अलग पॉइंट भी बता दूंगा। अब थोड़ा यहाँ पर आप देखिए, इस कंपनी के अंदर हमें शेयर होल्डिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देता, ना इस कंपनी ने कहीं पर शेयर गिरवी रखे हैं, प्लेज नहीं रखे, ये भी क्वालिटी वाली चीज़ें हैं। और कंपनी में ऑलरेडी अभी 53% के करीब का प्रमोटर का स्टेक है। इसमें म्यूचुअल फंड ने बहुत अच्छा इंटरेस्ट दिखाया है और इसके अंदर ये एबिलिटी देखने को मिलती है कि आने वाले समय में रिटर्न मिलेंगे बोलकर। म्यूचुअल फंड वगैरह भी अच्छी तरीके से इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जून।
2022 के क्वार्टर में mutual fund scheme increase 11.2 13 in the June quarter. तो म्यूचुअल फंड स्कीम आ जाती है, इसमें सब कुछ इंक्लूड है। डीआईएस के अंदर जो पूरा स्टेक है उसके अंदर की बात हो रही है। तो आप यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड की एबिलिटी समझ सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त है। और इसमें यहाँ पर क्वांटिटी भी अभी यहाँ पर खरीदी जा रही है अच्छी तरीके से। दो लाख पच्चीस हज़ार क्वांटिटी निवेशक खरीद कर आज रखते हैं और लगातार 300-400 जैसे हो वैसा स्टॉक के अंदर इम्प्रूवमेंट किया जा रहा है अपना स्टेक बढ़ाने के लिए। तो कंपनी में एबिलिटी उसका फ़ायदा लीजिए और ऐसी स्ट्रैटेजी रखेंगे तो बहुत अच्छी तरीके से आपको आउटपुट मिलेंगे। और आप यहाँ पर थोड़ा ऑब्जर्व रखिए, यहाँ पर अपने स्टॉक पर या अपने पोर्टफोलियो पर थोड़ा अच्छी तरीके से बनाइए, देखिए, जिससे हम कमाई कर सके। मतलब नहीं है दो चार रुपये, दो चार रुपये कमाने से, पैसा कमाने के लिए वैसा बनना पड़ता है जैसा पैसा कमाने के लिए इंसान लगता है। Thank you so much.